Hello dear students, welcome to IFAS। कैसे हैं आप सभी लोग? और जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RPSC GRADE I के सिलेबस के बारे में। तो, आ, ऐसे और भी कई सारे वीडियोस जो RPSC GRADE I exam से रिलेटेड हैं आपको इस पीएससी के चैनल पर मिल जाते हैं। और, आ, किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी अगर आपको RPSC GRADE I या ग्रेड 2 को लेकर के चाहिए तो आप हमारे इस चैनल पर आ सकते हैं और पीएससी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इससे रिलेटेड कई सारे जो वीडियोस हैं वो आपको इस पर मिल जाएँगे। आज के फिलहाल इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं RPSC GRADE I school lecturer का जो सिलेबस है वो एग्जैक्टली क्या है। जैसा कि हम इसके पहले के वीडियोस में बात भी कर चुके हैं कि दो अलग-अलग पेपर्स में एग्जामिनेशन होता है, तो पेपर 1 और पेपर 2 का सिलेबस क्या है, आइए उसके बारे में बात की जाए। पेपर 1 का जो कंप्लीट सिलेबस है अगर बात करें so it is a general knowledge GK, ठीक। और अब इस एग्जामिनेशन के अंदर अगर आप देखें तो क्या-क्या चीजें आपसे पूछी जाएँगी, पेपर 1 में क्या-क्या पूछा जाएगा। तो बेसिक हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, अगर डिटेल में बात करें तो geography of Rajasthan, education management, general science, current affairs, language ability test जिसमें हिंदी और इंग्लिश और बाकी चीज़ें आपकी कैसी हैं इनको जांचा जाएगा, परखा जाएगा। आ, फिर मेंटल एबिलिटीज़ में जिसमें logical reasoning, basic mathematics, statistics, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएँगी। Then history of Rajasthan, history of India with special emphasis on national, जो है, इंडियन नेशनल मूवमेंट्स, ये सब चीज़ों के ऊपर most of the time paper 1 में आप सभी से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि, अ, बहुत ही सिंपल प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन उसके लिए आप सभी को जनरल अवेयरनेस चाहिए, ठीक है। तो अगर आप आरपीएससी के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जनरली आपने देखा होगा कि paper 1 syllabus majority of the time इसी प्रकार का होता है। और आप अगर आरपीएससी की कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये आपने पढ़ ही रखा होगा। तो ये है सबसे पहला पेपर, पेपर 1। आइए बढ़ते हैं पेपर 2 की तरफ। पेपर 2 जो कि आपका मेन सब्जेक्ट है, मेन सब्जेक्ट वाले इस हिस्से में आपसे क्या-क्या चीजें पूछी जाएँगी, आइए आप बात करें। पेपर 2 जो कि नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट चेक करेगा कि आपको आपके सब्जेक्ट का कितना ज्ञान है, कितना आप जानते हैं अपने सब्जेक्ट को, ये सब चीजें आपसे पूछी जाएँगी। और कंप्लीट सिलेबस जो बायोलॉजी का है वो एग्जैक्टली आप देखेंगे तो इस तरह से बटा हुआ है कुछ पोर्शंस में।
पेपर टू का जो सिलेबस है उसके अंदर जो सेगमेंट्स हैं वो ये हैं कि senior level, senior secondary level की जानकारी आपको चाहिए, ग्रेजुएशन लेवल की जानकारी आपको चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक की जानकारी आपको चाहिए। लेकिन मेजर पार्ट जहां से क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं, मेजर पार्ट ये दोनों पोर्शन से आपसे पूछा जाता है। पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल से उतनी ज़्यादा जानकारी या उतने सारे क्वेश्चंस आप सभी से नहीं पूछे जाते। फिर बात आती है, इसी पेपर का हिस्सा है जो टीचिंग एप्टीट्यूड या टीचिंग से रिलेटेड पोर्शन है, educational psychology, pedagogy, teaching learning, material use of computers, informatics and all, जो कि ज़्यादातर आप बीएड के समय पर पढ़ते हैं। ये पेपर टू का शॉर्ट में जो सिलेबस है वो है। अब अगर डिटेल में बात करें, जैसे कि मैंने कह दिया कि पेपर टू को आपको इस तरह से पढ़ना है कि major part senior secondary level से पूछा जाएगा, दूसरा मेजर हिस्सा ग्रेजुएशन लेवल से पूछा जाएगा, तीसरा मेजर हिस्सा आपसे जो है वो मेजर तो नहीं कह सकते, लेकिन तीसरा जो हिस्सा है that is nothing but a post graduation level. तो कलर कोड के साथ मैंने ये सारी जानकारी आपको दे रखी है किस टॉपिक को कितना पढ़ना है और कौन से लेवल तक का पढ़ना है। और I hope ये सारी जानकारी आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी इस बात को समझने के लिए एग्जैक्टली किस टॉपिक को किस लेवल तक पढ़ना है। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस ये हमने शॉर्ट करके प्रॉपर अरेंज करके दिया हुआ ये सिलेबस, और ये सारी चीज़ें I hope आपको विजिबल हो रही होंगी स्क्रीन के ऊपर। Plant anatomy, plant taxonomy, then animal taxonomy, और कलर कोड ये बताता है कि कौन सा किस लेवल पर पढ़ना है, आपको सीनियर सेकेंडरी लेवल तक का पढ़ना है या फिर आपको ग्रेजुएशन लेवल तक का पढ़ना है। Then cell biology, animal physiology, plant physiology. तो ये सारा जो कलर कोडिंग का जो तरीका है I hope आपको काम आ जाएगा इस बात को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि किस टॉपिक को आपको किस लेवल तक पढ़ना है। Genetics, animal embryology, ecology, biogeography and wild life conservation. ऐसे ही आप देखेंगे तो टोटल 10 से 11 टॉपिक्स में हम पूरे सिलेबस को रीअरेंज कर सकते हैं, जो कि हमने ऑलरेडी आपके लिए कर रखा है। ठीक है, तो I hope ये रीअरेंज्ड प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज्ड सिलेबस है, कि आपका समय बचाएगा, आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करेगा। तो biotechnology and finally bio techniques, biostatistics and ethology, ये सारा कंप्लीट पोर्शन है जो कि आपको पूछा जाता है। तो जब कभी भी आप तैयारी कर रहे हैं RPSC GRADE I या ग्रेड टू की, तो आपको इस प्रकार से सिलेबस पता हो, आ, किस लेवल तक का किस वाले टॉपिक को पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आपको जानकारी में होनी चाहिए और यही जानकारी इस सेशन में आपको देने की कोशिश की गई है। I hope ये जानकारी आपके काम आएगी, ये सॉर्टिंग आपके काम आएगी और आप इसका सहारा लेकर के अपनी तैयारी में ज़रूर कुछ ना कुछ बेहतरी कर पाएंगे। सो, यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, IFAS PSC channel.
और आने वाले भविष्य के जो नए वीडियोस होंगे और भी अपडेटेड वीडियोस होंगे, लेक्चर और बाकी सब चीज़ों से रिलेटेड वीडियोस होंगे, उनको पाने के लिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। सो, इसी के साथ आज के सेशन के लिए thank you, thank you so much and happy learning.